दोस्तों, Taarak Mehta serial में daya को शो से मिसिंग हुए ऑलमोस्ट पाँच साल हो चुके हैं। यहाँ पर दोस्तों, जब स्टार्टिंग में वो गई थी तो मेकर्स को ये डर था कि उनके जाने से टीआरपी पर फ़र्क पड़ेगा, इसलिए वो प्रेगनेंसी की हालत में भी शूटिंग कर रही थी। लेकिन जब वो गई तो टीआरपी पर कुछ खास फ़र्क नहीं पड़ा और इसलिए मेकर्स ने भी उनको रिप्लेस नहीं किया और उनका वेट किया। लेकिन अब Taarak Mehta ऐसी सिचुएशन में है कि टीआरपी बहुत कम हो चुकी है और यहाँ पर Taarak Mehta को कुछ ना कुछ बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग करना होगा कि जिसकी वजह से शो की रेटिंग एकदम रॉकेट की तरह ऊपर जाने लगे। और ऐसे में मोस्टली हमें पोपटलाल की शादी की स्टोरी देखने को मिल जाती है शो में, लेकिन पिछले कुछ टाइम में हमने बहुत बार पोपटलाल की शादी पर स्टोरी देख लिया और अब तो टाइम के साथ लोगों का भी इंटरेस्ट कम हो रहा है पोपटलाल की शादी के लिए। हर बार सेम ही चीज़ होती है, इसलिए यहाँ पर daya की एंट्री को शो के मेकर्स ने संभाल के रखा हुआ है और शायद वो भी इसलिए daya की एंट्री नहीं करवा रहे। और अब शायद वो टाइम आने वाला है जब Taarak Mehta शो को एक बड़ी स्टोरी की ज़रूरत है और daya की एंट्री से बढ़िया कुछ भी नहीं हो सकता। अब चाहे disha vakani वापस आए या फिर कोई और एक्ट्रेस daya के रोल में आए, लेकिन एक बहुत ही सस्पेंसफुल स्टोरी के साथ यहाँ पे daya की एंट्री होती है तो शो की रेटिंग आराम से दो से तो ऊपर जा सकती है ईजीली और शो हमें टॉप फाइव में भी देखने को मिल सकता है। आप क्या सोचते हो इस बारे में कमेंट में बताना और सब्सक्राइब कर लीजिए रियल टॉक को आने वाली इंटरेस्टिंग अपडेट्स के लिए।